ओम शांति। आपका प्रश्न है, परम धाम परम अवस्था है। परम अवस्था अर्थात शून्य अवस्था, जहाँ संकल्प भी नहीं, जहाँ संकल्प भी नहीं, तो परमात्मा कहां रहता है? परम धाम शून्य। शून्य का मतलब होता है कुछ नहीं, शून्य स्पेस, शून्य स्थान। स्थान नहीं चाहिए उसको। स्थान लिया तो उसे शून्य नहीं कहेंगे, क्योंकि सबसे बड़ी बात क्या आती है कि हमारी आँखें, ये आँखें बहुत बड़ा धोखा दे रही है। ये आँखें उससे देख सकती हैं जो स्पेस में है, जिन्होंने स्पेस को घेरा हुआ है। स्पेस शून्य वो कैसे सकता है? क्योंकि हमारी आँखें हद में देखती हैं, ये बेहद में नहीं देख सकती। बेहद किसे कहते हैं? इन्फिनिट। बड़े में भी इन्फिनिट, छोटे में भी इन्फिनिट। बड़े में जो इन्फिनिट है वो आँखों से देखा जा सकता है, बेशक लास्ट पॉइंट नहीं देखा जा सकता, परंतु जहाँ तक भी उसको देखा जा सकता है। परंतु छोटे में इन्फिनिट, इतना छोटा क्योंकि हमारी सीमा है। जैसे हम बिना आँखों के कुछ दूर तक देख सकते हैं, चश्मा लगाकर कुछ और ज़्यादा दूर तक देख सकते हैं, दूरबीन के द्वारा हम और दूर तक देख सकते हैं, और बढ़िया दूरबीन के द्वारा और दूर तक देख सकते हैं। इसी प्रकार सूक्ष्मदर्शी यंत्र के द्वारा इतनी दूर तक देख सकते हैं और उससे बड़े सूक्ष्मदर्शी यंत्र के द्वारा और सूक्ष्म देख सकते हैं। परंतु हम आत्मा और हम आत्माओं का पिता परमात्मा दुनिया के किसी भी सूक्ष्मदर्शी यंत्र के द्वारा देखा नहीं जा सकता, देखा नहीं जा सकता। ये बात अपनी बुद्धि में स्पष्ट करनी कि हम आत्मा और हम आत्माओं का पिता परमात्मा सूक्ष्म, अति सूक्ष्म, जिसे दुनिया का स्पेस नहीं चाहिए, जिसे बाबा ने कहा हुआ है कि मैं हद बेहद से पार हूँ, मैं हद बेहद से पार हूँ। हद बेहद से पार होना अर्थात जिसे इस संसार का कोई तत्व रोक ना सके, जहाँ कोई तत्व ना हो, ऐसी कोई जगह नहीं होगी जहाँ पाँचों तत्वों में से कोई तत्व ना हो। चलो पानी नहीं होगा, पृथ्वी नहीं होगी, अग्नि नहीं होगी, गैस भी चलो नहीं होगी, परंतु आकाश तो होगा। तो परमात्मा ने कहा मैं आकाश से भी पार जहाँ कुछ नहीं। अब आकाश से पार कोई जगह हो ही नहीं सकती। इट मीन्स परमात्मा को आकाश शून्य चाहिए, मीन्स इतना स्थान चाहिए कि वे आकाश में भी चले जाएँ तो आकाश खाली नहीं हो, आकाश को कंप्रेस नहीं होना पड़े। जैसे हम समझ सकते हैं कि एक कमरे में हम बड़ी अलमारी अंदर लेकर के आए हैं तो अलमारी जितना आकाश कमरे से बाहर चला गया, अब आकाश कमरे में कम हो गया। परंतु हम आत्मा को कमरे में लाए हैं, कमरे के आकाश में कोई फर्क नहीं पड़ा, बाल बराबर भी नहीं, या और कोई सूक्ष्म अति सूक्ष्म कोई भी संख्या ले ली जाए उसके बराबर भी नहीं, क्योंकि शून्य के बाद होता ही नहीं। दुनिया में गणित में शून्य के बाद माइनस तक बहुत ज्यादा चला जाता है, परंतु तब जब शून्य कुछ मान लिया जाए, परंतु यदि शून्य को माना नहीं जाए तो माइनस में जा नहीं सकता, शून्य के से छोटा कुछ हो नहीं सकता। तो परमात्मा का साइज इतना सूक्ष्म शून्य है जिसे इन आंखों के द्वारा देखा नहीं जा सकता। इतना सूक्ष्म परमात्मा वो कहीं भी रह सकता है। इसलिए उसको अशरीरी कहा जाता है, उसको सूक्ष्म शरीर वाला भी नहीं कहा जाता। परमात्मा अभोक्ता है, अयोनि है, सर्वज्ञ है, सर्वोच्च है।
और अच्छी तरह से समझना हो तो प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें और यदि कोई प्रश्न हो तो nine two one three one zero six nine eight six पर टेलीग्राम करें। परंतु टेलीग्राम करने से पहले एक बार अवश्य इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर लेंगे। हो सकता है कि आपके प्रश्न में, आपके मन में उठने वाला प्रश्न का उत्तर वहां अवेलेबल हो, क्योंकि इसी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ढाई हजार से अधिक प्रश्नों के उत्तर आपके पास भेजे जा रहे हैं। जो प्रश्न आपको लगे कि मुझे देखना चाहिए तो उसे देखिए और किसी को भी शेयर कर सकते हैं। ओम शांति।